चलिए तो अभी के आज के हम ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार हेल्थ में हमें डिस्काउंट ओपनिंग देखने को मिल सकती है। इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है ऑलमोस्ट माइनस सेवेंटी का हमें देखने को मिल रहा है। और जब मैंने आईपीओ का रिव्यू किया था तो स्ट्रिक्टली यहाँ पे अवॉइड करने के लिए स्टार हेल्थ को बोला था। वहीं पे अगर हमारा पिछला आईपीओ रिव्यू का अगर वीडियो देखेंगे आप तो रेट गेन का था, वहाँ पे भी हमें एचएनआई की फंडिंग कुछ खास देखने को नहीं मिली थी, जिसकी वजह से ग्रे मार्केट प्रीमियम आपको जो है थोड़े से ठंडे आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे मैंने ये भी बोला था कि अगर आपके पास फंडिंग ज़्यादा नहीं है, एक ही आईपीओ में आप लगा सकते हैं, तो पहली प्रायोरिटी मेरे हिसाब से आपकी होनी चाहिए सी इन्फो सिस्टम यानी कि MapMyIndia का आईपीओ। यहाँ पे इसके अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो ऑलमोस्ट आपको ये 80% का ग्रे मार्केट प्रीमियम आज की डेट में दिखा रहा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम MapMyIndia के आईपीओ के बारे में बात करेंगे, कंपनी क्या कार्य करती है, किस सेगमेंट में कार्य करती है, कैसे उसके फाइनेंशियल्स हैं, सारा सब कुछ हम डिटेल में आज देखने वाले हैं। But before that, if you are first in the channel, please subscribe the channel with the bell icon. IPO से रिलेटेड, STOCK MARKET से रिलेटेड और म्यूचुअल फंड से रिलेटेड ऐसी बेहतरीन, शानदार और तगड़ी वीडियो को सबसे पहले एक्सेस करने के लिए। तो इसी आशय के साथ वीडियो को कर लेते हैं शुरू। चलिए कंपनी के बारे में जानने से पहले एक बार हम उनके यहाँ पे कस्टमर देख लेते हैं। आप देखेंगे यहाँ पे कंपनी के एक डिफरेंट टाइप के यहाँ पे वैरायटी ऑफ कस्टमर्स देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी यहाँ पे इनके कस्टमर देखने को मिलती है। मोबिलिटी सेक्टर में आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंकिंग का सेगमेंट है, ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल का यहाँ पे सेगमेंट है। तो इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे आपको इनके जो है तो कस्टमर देखने को मिलेंगे। चाहे मैकडी की बात किया जाए, चाहे अमेजॉन, फ़ोनपे, तो यहाँ पे एमजी हेक्टर की बात की जाए तो इसके जो आपका कस्टमर बेस देखने को मिलेगा काफ़ी सॉलिड हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। चलिए अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के ऑफरिंग्स की बात करें तो आप देख सकते हैं कि company map as a service यानी कि मास जैसी यहाँ पे ऑफरिंग हमें देखने को मिलती है, SaaS as software as a service और वहीं पे platform as a service PaaS यानी कि कंपनी कुछ इन, इन तीन तीन सेगमेंट में जो है तो अपनी सर्विसेज ऑफर करती हुई हमें देखने को मिलती है। अगर यहाँ पे हम सास की बात करें तो आपको याद होगा कि जब हमने यहाँ पे रेट गेन के जो आईपीओ का रिव्यू किया था वहाँ पे कंपनी जो है तो इसी सेगमेंट में हमें कार्य करती हुई देखने को मिली थी और वहाँ पे मैंने इस चीज़ को एक्सप्लेन किया था कि सॉफ्टवेयर ऐसा सर्विस में क्या होता है कि आपके पास एक सॉफ्टवेयर होता है, एक डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर किसी कंपनी के लिए नहीं होता है, एक सिंगल सॉफ्टवेयर होता है और उस सॉफ्टवेयर को कई सारी कंपनियां एक्सेस करती हैं। तो इस तरीके से आपको वहां से एक अच्छा खासा जो है तो रेवेन्यू जनरेट होता हुआ देखने को मिलता है। अगर कंपनी के यहाँ पे बिजनेस मॉडल की बात करें तो आप देखेंगे कंपनी जो है डाटा टेक्नोलॉजी के भी सेगमेंट में हमें एक, एक तरीके से कार्य करती हुई देखने को मिलती है। और डाटा से अगर आपको याद मैं दिलाऊं तो एक यहाँ पे लेटेंट व्यू का आईपीओ हमने देखा था जो कि काफ़ी शानदार हमें ये कंपनी देखने को मिली थी और बहुत ही ज़्यादा ह्यूज रिस्पॉन्स हमें यहाँ पे देखने को मिला था। सिमिलर सी कहानी आपको यहाँ पे सी इन्फो सिस्टम में भी देखने को मिलता है। कंपनी का बिजनेस इतना शानदार है और एक तरीके से इनके बिजनेस में हमें यहाँ पे मोड दिखाई पड़ता है, जिसकी वजह से इसमें एक अच्छी एच एन आई की जो है तो डिमांड हमें देखने को मिल रही है और ग्रे मार्केट प्रीमियम काफ़ी शानदार हमें आज की डेट में देखने को मिलते हैं। चलिए अब हम यहाँ पे कंपनी के बिजनेस को एक बार समझते हैं। कुछ दो तीन एग्जांपल देके मैं समझाऊंगा कि कंपनी किस तरीके से कार्य करती है। यहाँ पे अगर हम बात करें सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस की, तो यहाँ पे जैसे मैंने बोला था कि इनका अपना एक डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर होता है जिसको कई कंपनियां यूज़ करती हैं। अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे हमें कभी कहीं पे जाना होता है तो हम सबसे पहले क्या यूज़ करते हैं, गूगल मैप। वहाँ से हम देखते हैं कि मैप में क्या दिखा रहा है, कहाँ जाने वाले हैं, किस तरीके से जाना है, कितना टाइम लगेगा, क्या ट्रैफिक मिलेगा। तो ये हम गूगल मैप के ज़रिए से यहाँ पे यूज़, तो कुछ इस तरीके से हम गूगल मैप का उपयोग करते हैं। अब यहाँ पे अगर हम ऑटोमोबाइल कंपनी की बात किया जाए तो उनके पास गूगल मैप का वो एक्सेस होता नहीं। हालांकि ये एक अलग चीज़ है कि वहाँ पे हमें एक एंड्रॉयड ऑटो का एक सिस्टम रहता है, मोबाइल से कनेक्टिविटी करके गूगल मैप कनेक्ट कर लेते हैं। बट अगर इन केस बात किया जाए जो आ, कार होती हैं जहाँ ऑफलाइन मैप्स वहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं, तो वहाँ पे वो जो ऑफलाइन मैप्स होते हैं वो इस कंपनी के द्वारा वहाँ पे हमें प्रोवाइड किए जाते हैं। जो मैप आपको वहाँ पे ह्युंडई की कार में देखने को मिलता है, मारुति की कार में देखने को मिलता है, वो ये कंपनी कार्य करती है। दोस्तों इसके अलावा आपने देखा होगा कोविड वगैरह के यहाँ पे जो जब समय चल रहा था, गवर्नमेंट कई सारे डाटा आपको देती है कि यहाँ इस रीजन में या इस जोन को रेड जोन कर दिया, इस जोन को उन्होंने ऑरेंज कर दिया, यहाँ सबसे ज़्यादा केसेस हैं, यहाँ कम ज़्यादा केसेस हैं, यहाँ पे थोड़ा सा येलो कर दिया यानी कि उससे भी कम केसेस हैं। तो ये एक जो डाटा एनालिटिक्स का यूज़ जो है मैप के थ्रू किया गवर्नमेंट ने, उसके लिए भी कंपनी जो है तो इन्हीं की सर्विसेज को यूज़ करती है, इन्हीं के डाटा को यूज़ करती है। तो वहाँ पर आप देखेंगे कि ये मैप के साथ साथ वहाँ पे जो है तो एआई और डाटा का भी यूज़ जो है तो ये जो सर्विस है मैप एआई और डाटा की, गवर्नमेंट को इस कंपनी वहाँ ये कंपनी जो है तो वहाँ पे प्रोवाइड करती हुई हमें देखने को मिलती है। तो कुल मिला के कंपनी का कुछ इस तरीके का हमें बिजनेस देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर हम इसके कुछ प्रोडक्ट्स की बात करें, जैसे एपीआई का प्रोडक्ट हो गया, यहाँ पे एपीआई जो है तो एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेसेस होते हैं, जिसमें दो सॉफ्टवेयर के बीच की जो बातचीत होती है एक तरीके से वो यही जो है तो कार्य करता है। यहाँ पे आपने जैसे कई बार देखा होगा हम कुछ ऑर्डर करते हैं, हमारा एक डिलीवरी लोकेशन होता है और उस लोकेशन जैसे हमने फ़्लिपकार्ट में ऑर्डर किया या अमेज़ॉन में ऑर्डर किया, उनके पास भी एक ट्रैकिंग सिस्टम होता है, कहाँ से ऑर्डर आया, कितना ऑर्डर आया और कहाँ पे कितनी ज़्यादा डिमांड है। तो ये सारा जो सर्विस है एक तरीके से फ़्लिपकार्ट और अमेज़ॉन को भी यहाँ पे जो है तो मैप माई इंडिया ये सर्विस प्रोवाइड करती हुई हमें देखने को मिलती है। तो ऑल एंड ऑल अगर मैं शॉर्ट में बात कहूँ तो दोस्तों हमारी कंट्री में अगर मैं कहूँ तो यहाँ पे कंपनी के पास आपको मोनोपोली देखने को मिलेगी और मोनोपोली के साथ साथ यहाँ पे इनका बिजनेस में एक मोट भी हमें दिखाई पड़ता है। चलिए अब अगर हम इनके रेवेन्यू मॉडल की बात करें तो आप देखेंगे इनका जो रेवेन्यू है बी टू बी सेगमेंट और यहाँ पे B to B to C segment में यहाँ पे कार्य करता हुआ देखने को मिलता है। अगेन वहाँ पे मॉडल जो है ऑलमोस्ट सेम आपको देखने को मिलेगा जैसे हमने वहाँ पे रेट गेन में डिस्कस किया था। यहाँ पे एक सब्सक्रिप्शन होता है और यहाँ पे जो है तो आपका ट्रांजैक्शन बेस्ड होता है, यानी कि एक जो इनिशियल सब्सक्रिप्शन होते हैं फिक्स्ड चार्ज, हम आप इसको जो है तो हम कह सकते हैं कि जब कोई भी यहाँ पे कंपनी इनसे सब्सक्रिप्शन लेती है MapMyIndia से, तो वहाँ पे उनको एक फिक्स चार्ज देना होता है, सब्सक्रिप्शन चार्ज, और फिर उसके बाद वहाँ से जो इनको बिजनेस मिलते हैं, जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं, उस ट्रांजैक्शन का कुछ पोर्शन जो है यहाँ पे ये जो है तो ट्रांजैक्शन वाले सेगमेंट से ये जो लेते हैं। तो कुल मिला के जैसे इन्होंने जोमेटो को अपनी सर्विस दी, या हम कहें यहाँ पे कि इन्होंने जो है तो ह्युंडई को जो सर्विस दी, तो यहाँ पे एक पहली बार तो सब्सक्रिप्शन पे चार्ज लेते ही हैं, फिर जब जैसे जैसे फ्लिपकार्ट अमेजोन में ऑर्डर मिलते जाते हैं तो उस ऑर्डर का एक पर्टिकुलर पोर्शन भी इनको जो है तो मिलता है। तो इस तरीके से इनका जो है रेवेन्यू मॉडल हमें कार्य करता हुआ देखने को मिलता है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एज ऑफ अगर हम थर्टीएथ सितंबर 2021 की बात करें तो कंपनी जो है तो ऑलमोस्ट यहाँ पे 200 एंड इंटरप्राइजेस को जो है तो सर्विसेज दे चुकी है। यहाँ पे इनके पास 500 से ज़्यादा हमें कस्टमर जो है तो सास पास और मास प्लेटफॉर्म में देखने को मिलते हैं। कंपनी की अगर हम अलग-अलग सेगमेंट में बात करें तो इनके पास जो है तो telecom, FMCG, industrial, logistic, transportation और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इस तरीके के काफ़ी सारे हर एक सेगमेंट में यहाँ पे जो है तो आपको इनके जो कस्टमर्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। कंपनी के फाइनेंशियल के कुछ नंबर्स की अगर हम बात कर लें, आप यहाँ पे देख सकते हैं आरओसी कंपनी का काफ़ी शानदार हमें देखने को मिलता है, fifty percent, forty one percent, one one zero percent, one one zero percentage यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 2019 की बात करें, 2020 की बात करें और 2021 की बात करें तो इस तरीके का इनका जो आरओसी है काफ़ी शानदार यहाँ पे और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव आपको देखने को मिलेगा। अब अगर यहाँ पे इनके रेवेन्यू की बात करें तो आप देखेंगे कि 2019 में जो है तो ऑटोमोटिव से 65% का रेवेन्यू हमें देखने को मिलता था, कॉर्पोरेट से 27 और गवर्नमेंट से 3%। आप देखेंगे गवर्नमेंट का जो ये परसेंटेज है ईयर ऑन ईयर आपको बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, यानी कि कंपनी की एक अच्छे यहाँ पे क्लाइंट जो है हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देखने को मिलते हैं। ऑटोमोटिव सेगमेंट में थोड़ा बहुत यहाँ पे कम होता हुआ देखने को मिला है, हालांकि वो कम का मतलब ये नहीं कि कम हो गया है, क्योंकि अगर आप रेवेन्यू में देखेंगे तो रेवेन्यू हमें यहाँ पे कुछ ठीक ठाक से ही देखने को मिलते हैं। लेकिन जब आप एज अ होल बात करते हैं तो वहाँ आपको परसेंटेज थोड़ा सा कम होता हुआ देखने को मिल सकता है। रेवेन्यू अगर ओवरऑल की बात की जाए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपको सारी वैल्यूज़ है करोड़ में दी गई हैं। 135 करोड़ का 2019 में था, 2020 की अगर हम बात करें तो 148 करोड़ का था, 2021 की बात करिए तो यहाँ पे 152 करोड़ का था और अभी सितंबर तक की अगर हम बात करें तो 100 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने यहाँ पे जनरेट कर लिया है। बाकी यहाँ पे जियोग्राफिकल प्रेजेंस भी काफ़ी अच्छा कंपनी का देखने को मिलता है। कंपनी जो है तो फॉरेन करेंसी बाहर से भी अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करती हुई आपको देखने को मिलेगी और ये जो इनकी पकड़ है बाहर में वो हमें थोड़ी सी बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। चलिए अगर हम इनके कंपटीशन को देखें तो इनका कंपटीशन जो है आपको ग्लोबल ही देखने को मिलेगा।
कंपनी जो है तो यहाँ पे हमारे कंट्री में इस कंपनी को गवर्नमेंट का काफ़ी अच्छा सपोर्ट देखने को मिलता है। गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है वो इसको काफ़ी अच्छे तरीके से सपोर्ट करती हैं, इसीलिए यही रीज़न है कि यहाँ पे अगर हम अपने कंट्री में बात करें तो इनके बिजनेस में एक मोट और यहाँ पे आपको जो है तो मोनोपोली देखने को मिलता है। अब अगर हम इनके यहाँ पे देखेंगे कॉम्पिटिटर तो हमें गूगल दिखाई पड़ते हैं, ई एस आर आई देखने को मिलते हैं, ट्रिम्बल हो गया, हेयर हो गया, टॉम टॉम हो गया। तो इस तरीके के यहाँ पर जो है तो एक तरीके से आपको जो है तो जो है तो ग्लोबल ही कॉम्पिटिटर आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब अगर यहाँ पे हम अलग-अलग सेगमेंट में बात करें तो आप देखेंगे अगर हम डिजिटल मैप फॉर इंडिया की अगर हम बात करें, जो डाटा गवर्नमेंट को प्रोवाइड करना है, जो डाटा यहाँ पे एक्सेस करना है हमारी कंट्री में, तो उसके लिए यहाँ पे गवर्नमेंट ने किसी भी कंपनी को यहाँ पे आप देखेंगे कि जो है तो अप्रूवल नहीं दिया हुआ है। रीज़न यहाँ पे थोड़ा सा सिक्योरिटी वाइज को लेकर के था। गूगल ने भी इसका जो है तो अप्रूवल मांगा था काफ़ी पहले, बट यहाँ पे गवर्नमेंट ने जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है तो उसके लिए मना कर दिया था। आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर हम बात करें इसके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये डाटाबेस जो सर्विस देते हैं मैप बेस्ड, तो ये यहाँ पे मैप माई इंडिया ही है जो यहाँ पे आपको सर्विस देता हुआ देखने को मिलेगा। चलिए अब एक बार यहाँ पे हम फाइनेंशियल्स देख लें। आप देखेंगे कंपनी के पास एक अच्छा हमें हेल्दी अमाउंट में रिजर्व देखने को मिलता है। वहीं अगर हम एबिटा की बात करें तो कंपनी के एबिटा यहाँ हालांकि 2020 में थोड़ा सा ड्रॉप हुए थे, बट ऑल एंड ऑल आप देखेंगे कि कंपनी वापस हमें एक अच्छे ग्रोथ के ट्रैक पर देखने को मिलती है। कंपनी के ईपीएस भी एक हेल्दी अमाउंट में यहाँ पे आपको बढ़ते हुए से देखने को मिले हैं। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के अगर आईपीओ की बात करें, आईपीओ के डिटेल की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आईपीओ जो है तो पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल आपको देखने को मिलेगा। चलिए, मेरे हिसाब से कंपनी काफ़ी शानदार यहाँ पे देखने को मिलती है, तो आप इस चीज़ को जो है थोड़ा सा इग्नोर कर सकते हैं। वहीं पर अगर हम इशू की बात करें तो जो है तो आपको 1006 और 1040 यहाँ पे करोड़ रुपए का आपको देखने को मिल सकता है। अगर इसके प्राइस बैंड की बात करें तो 1000 से लेकर के 1033 का प्राइस बैंड देखने को मिलेगा। फेस वैल्यू यहाँ पे दो रुपये की हमें देखने को मिलती है। यानी कि आप अभी की अगर हम बात करें तो मुझे लगता है कि कंपनी जिस तरीके से यहाँ पे जीएमपी और इसकी डिमांड देखने को मिलती है, डेफिनेटली ओवर सब्सक्राइब्ड होगा ये, और आपको इसी कट ऑफ यहाँ पे प्राइस पे जो है तो आपको अप्लाई करना है अगर आप चाहते हैं कि आपके अलॉटमेंट के चांसेस बने रहें तो। इशू के बाद यहाँ पे जो मार्केट कैप रहेगा कंपनी का लगभग साढ़े पाँच हज़ार करोड़ का देखने को मिलता है, बट जिस तरीके से ग्रे मार्केट प्रीमियम देखने को मिलता है, अगर इसमें और थोड़ा सा इजाफा हुआ तो कंपनी आपको स्मॉल कैप से यहाँ पे मिड कैप के सेगमेंट में लिस्टिंग के तुरंत बाद ही देखने को मिल सकती है। इशू के अगर हम ओपनिंग की बात करें तो 9 दिसंबर को यहाँ पे इसकी ओपनिंग रहेगी, 13 दिसंबर को यानी कि मंडे को यहाँ पे इसकी हमें क्लोजिंग देखने को मिलती है।
चलिए यहाँ पे अगर हम कोटा की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे हमें क्यूआईबी का कोटा देखने को मिलता है 50 परसेंट का है, एनआईबी यानी एचएनआई की अगर हम बात करें तो 15 परसेंट का है, रिटेल का यहाँ पे 35 परसेंट का है। ओवरऑल अगर इनका देखें तो कुल मिला के 100 परसेंट का है। तो यानी कि कंपनी प्रॉफिटेबल है और यहाँ पे हमारे पास ठीक ठाक रिटेल में जो है तो कोटा आपको देखने को मिलेगा। अब अगर हम यहाँ पे पोस्ट और प्री इशू की बात करें तो आप देखेंगे कि यहाँ पे इनके जो इन्वेस्टर हैं, प्रमोटर हैं जो हैं, तो यहाँ पे इनकी जो पहले 61 परसेंट की होल्डिंग थी वो होल्डिंग जो है यहाँ पे हमें 53 परसेंट होती हुई देखने को मिलेगी। और यहाँ पे मैं बता दूँ ये इनके जो यहाँ पे इन्वेस्टर हैं, क्वालकॉम भी आपको यहाँ पे इन्वेस्टर देखने को मिलेंगे। काफ़ी इस कंपनी ने जो है तो काफ़ी लंबे समय से इसमें जो है तो इन्वेस्टमेंट बना के रखा है। लगभग अगर हम बात करें तेरह सालों में इस क्वालकॉम की कंपनी ने लगभग ट्वेंटी टाइम्स जो है तो अपने पैसे को बना लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कि कंपनी कितनी शानदार है, कितने शानदार इसके रिटर्न ऑन इक्विटी हैं और जिस तरीके का इनका बिजनेस है, यही रीज़न है कि यहाँ पे जो है तो आपको एक अच्छा डिमांड और अच्छा यहाँ पे जीएमपी देखने को मिल रहा है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे तो कंपनी का जो बिजनेस है काफ़ी शानदार है, फंडामेंटली काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। बैलेंस शीट की अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी हमें काफ़ी प्रॉफिटेबल ये जो है तो कंपनी आपको देखने को मिल रही है। तो नो डाउट मेरे हिसाब से आपको इस कंपनी में APPLY करना चाहिए। मैं इस कंपनी में APPLY करूँगा और ट्राई करूँगा कि हर एक फैमिली मेम्बर के यहाँ पे जो अकाउंट से है तो वो इसमें कोशिश किया जाए कि इसमें APPLY कर सकूँ। तो दोस्तों इन्हीं शब्दों के साथ आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कंटेंट पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरीके का मैं क्वालिटी कंटेंट आपके साथ शेयर करने के लिए मोटिवेट होता रहूँ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.